Hello everyone, welcome to this channel. तो यहाँ पे आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ Alternating Current के कुछ कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस जो एनसीईआरटी से ऐसे पिक किए हुए हैं। सवाल कहता है कि for pure resistive AC circuit, pure resistive AC circuit है यानी कि एसी सप्लाई और सिर्फ उसमें रेजिस्टर है। The phase angle between voltage and current, phase angle between voltage and current and power factor are respectively. तो देखिए जो एंगल होता है फाई, ये एंगल होता है वोल्टेज और करंट के बीच में, और कॉस फाई होता है हमारे पास पावर फैक्टर, और इसका फॉर्मूला होता है आर बाई जेड। यदि सर्किट में सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टर है तो जेड की वैल्यू हो जाती है आर के बराबर, तो आर बाय are कितना हो जाएगा वन के बराबर, तो पावर फैक्टर आ गया वन के बराबर, और इसके फाई की वैल्यू कितनी आ जाती है जीरो के बराबर। तो वोल्टेज और करंट के बीच में एंगल है जीरो और जो पावर फैक्टर है किसके बराबर है वन के बराबर है। तो zero degree and one, option number one आप टिक कर सकते हैं।
Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary और physics टीचर। बच्चों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेके आया हूं अगेन आपके लिए। Unacademy Champions League is back again. फिर से unacademy चैंपियंस लीग का टेस्ट हो रहा है जो कि फोर्टीन्थ एंड ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर को होगा ग्रुप स्टेज पे, जिसमें 25 क्वेश्चन होंगे और एक घंटे का एग्जाम होगा, 1 से 2 पीएम होगा, ठीक है बच्चों। और फाइनल्स होगा 28 नवंबर को, जिसमें 75 क्वेश्चंस होंगे और 3 आवर्स का होगा, जो कि 1 टू 4 पीएम होगा। और इसमें बच्चों बहुत अच्छे अच्छे अवार्ड्स हैं, ठीक है ना, ये आप जानते ही हो बहुत अच्छे तरीके से। 5 सीआर तक के आप इसमें अवार्ड्स जीत सकते हो, इतना बड़ा पूल है, तो चांसेस बहुत ज्यादा है, ठीक है बच्चों। और अगर इसमें आप अच्छी रैंक लाते हो ग्रुप स्टेज में तो 1 से 10 पे आपको 20,000 का प्राइस है और 100% स्कॉलरशिप है, यानी कि कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हो 100% ऑफ, ठीक है ना। 11 टू 30 की रैंक आती है तो 10,000 और 50% इस पे ऑफ, और बाकी का भी आप देख सकते हो। और अगर आप फाइनल में रैंक लेके आते हो तो आपको 1 लाख का कैश प्राइस है और 100% स्कॉलरशिप है, ठीक है ना। ऊपर के टॉप 10 रैंकर्स को, यानी कि 1 से लेके 10 तक 100% स्कॉलरशिप है, और रैंक 1 को 1 लाख, 2 और 3 को 60 और 4 और 10 को 50,000 तक के प्राइस है, ठीक है बच्चों। तो बहुत ही बेहतरीन मौका है अच्छे अच्छे प्राइजेस जीतने का, ठीक है बच्चों। और ये है स्पेशल प्राइज वीक, यानी कि ये जो हफ्ता चल रहा है, अगर इस वीक में आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको बहुत बड़ा डिस्काउंट मिल रहा है, ठीक है ना। 10 प्लस 10 यानी कि 20% का, अप्रोक्सीमेटली 20% का डिस्काउंट मिल रहा है आप अगर इस स्पेशल वीक में सब्सक्रिप्शन लेते हो तो, ठीक है ना। किस तरीके से, अगर आप आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेते हो और तो मान लीजिए वन लाख का अगर आपकी फीस है तो आपको बस एट्टी वन थाउजेंड का पड़ेगा वो, यानी कि पूरे नाइनटीन थाउजेंड के अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी परसेंट का आपको फायदा है। प्लस वाला जो है, प्लस में अगर आप देखते हो तो आपको प्लस में भी जो चीज फिफ्टी फोर, फिफ्टी थ्री थाउजेंड की है वो आपको मतलब फिफ्टी थ्री थाउजेंड की पड़ रही है आपको ट्वेल्व थाउजेंड का ऑफ लेके, ठीक है। तो ये चीज पहले सिक्सटी सेवन थाउजेंड की थी, अभी आपको फिफ्टी थ्री की मिल रही है, यानी कि पूरा ट्वेंटी परसेंट ऑफ है। किस वजह से? इस स्पेशल वीक की वजह से। और ये वीक आपका टेंथ से सेवनटीन्थ नवंबर तक है, यानी कि समझ लो आज इसका लास्ट है। मे बी पॉसिबल है एक दो दिन एक्सटेंड हो सकता है, बट इसका ऑफिशियली आज लास्ट डे है सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट देखिए, all star crash course batch, ठीक है ना, इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है ना, एक क्रैश कोर्स लॉन्च किया जा रहा है, ठीक है ना, सेवनटीन्थ नवंबर से, ठीक है ना। इलेवेंथ का सिलेबस चार महीने में पूरा कर दिया जाएगा और जितने भी स्टार एजुकेटर हैं unacademy पे वो सब लोग इसमें आपको कुछ कुछ चैप्टर पढ़ाएंगे, ठीक है ना। ये देखिए सारे के सारे टॉप टीचर्स हैं, ये सब आपको कुछ कुछ पोर्शन पढ़ाएंगे और इलेवेंथ का पूरा सिलेबस चार महीने में कर देंगे पूरा, ठीक है ना। तो ये आपके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है, अगर आप किसी तरीके से कहीं पे चूक गए हैं कोई बैच ज्वाइन करने में, ठीक है, तो आप इससे भी अपना काम कर सकते हैं, ताकि ट्वेल्थ क्लास में आते आते आप में और किसी रेगुलर स्टूडेंट में कोई डिफरेंस ना बचे, ठीक है बच्चों। और इसके बाद आता है ये आईआईटी जेईई मेगा कॉम्बैट, ये इंटीजर क्वेश्चंस का कॉम्बैट है, स्पेशली इंटीजर क्वेश्चंस का, ठीक है ना, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को सुबह ग्यारह बजे होगा। सिक्सटी मिनट्स में ट्वेंटी वन इंटीजर क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। और ये लेटेस्ट आईआईटी जेईई पैटर्न पे बेस्ड है। अगर आप इसमें बहुत अच्छा करते हो तो टॉप फिफ्टी रैंकर्स को और फाइव हंड्रेड लकी पार्टिसिपेंट्स को बहुत अच्छे अच्छे सरप्राइज गिफ्ट मिलने वाले हैं। आप देखिए इसमें आईपैड मिनी है, सैमसंग टैब है, फिटबिट स्मार्ट वॉच है और ये जेबीएल के हेडफोन्स हैं और अमेजॉन के वाउचर्स हैं, ठीक है बच्चों। तो जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसके लिए एनरोल कर दीजिए और मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक।
सवाल नंबर 11 की बात करें, पेज नंबर 245 पे दिया है, a resistor of 100 ohm is connected in series with series combination of inductor and capacitor. तो 100 ओम का रेजिस्टर है और सीरीज में कंबाइंड है इंडक्टर और कैपेसिटर के साथ। If XL and XC are reactances of inductor and capacitor respectively, then reactance of circuit will be equal to. तो सर्किट का रिएक्टेंस आपको निकालना है तो XL माइनस XC आप कर सकते हैं, सबको याद होना चाहिए। XL माइनस XC कहां पे दिया है, बी ऑप्शन आपको दिया है। This is the total reactance of the circuit. यदि आपसे टोटल इंपीडेंस पूछा जाता, टोटल इंपीडेंस पूछा जाता तो आप लिखते Z की value which is XL minus XC का स्क्वायर प्लस R का स्क्वायर का under root. This is impedance and this is total reactance. समझ गए? इसके बाद सवाल नंबर 12 की तरफ चलते हैं, पेज नंबर दो पे the quantity which measure the sharpness of resonance, तो रेजोनेंस की शार्पनेस को मेजर करने के लिए क्वांटिटी काम में आती है क्वालिटी फैक्टर। क्वालिटी फैक्टर या शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस एक ही बात है, जितना ज्यादा क्वालिटी फैक्टर होगा उतना ही शार्प आपको रेजोनेंस मिलने वाला है। तो क्वालिटी फैक्टर इसका आंसर होगा। अब मुझे कमेंट में लिख के बताइए कि क्वालिटी फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है। कमेंट में लिख के बताइए सब लोग कि क्वालिटी फैक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, अभी पढ़ाया हमने। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 पेज नंबर 235 से इंस्पायर्ड है। The steady current, a steady current of 2 ampere flowing through a resistor produce a heat of 100 watt. 100 watt का मतलब 100 जूल इन 1 सेकेंड, इतना पावर जो है ये जनरेट करता है। डीसी की बात कर रहे हैं, स्टेडी करंट इसका मतलब DC. To produce a heat of 400 watt by supplying an AC current through the same circuit, the value of peak current will be equal to. तो यहां पे यदि मैं बात करूं डीसी सर्किट की, तो I square R, I square into R, ये होता है हमारे पास पावर का फॉर्मूला। तो 2 एम्पियर का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस मैंने मान लिया आर के बराबर है, ये किसके बराबर दिया है, 100 वॉट के बराबर दिया है, इक्वेशन नंबर 1। और यदि हम बात करते हैं डी एसी सप्लाई से, तो एसी सप्लाई में पावर का फॉर्मूला होता है I R M S square into R के बराबर। तो यहां पे मैं मान लेता हूं कि I R M S के बराबर करंट फ्लो करवाना पड़ा होगा 400 वॉट प्रोड्यूस करने के लिए, इक्वेशन नंबर 2। दोनों इक्वेशंस को आप डिवाइड कर दीजिए तो आर से आर कैंसिल आउट हो जाता है, दो जीरो से दो जीरो चली जाती है, तो I R M S का स्क्वायर आपको मिल जाता है 2 का स्क्वायर इंटू 4, तो आपको मिल जाएगा I R M S is equal to 4। और हमसे पूछा गया है कि पीक करंट की वैल्यू कितनी है, आपसे पीक करंट पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए हम जानते हैं कि साइनोसॉइडल करंट के केस में, साइनोसॉइडल के केस में आरएमएस जो करंट होता है वो होता है I naught by root two. तो यहाँ पीक करंट में रूट टू से डिवाइड करेंगे तो आरएमएस करंट मिल जाता है। तो पीक करंट निकालने के लिए क्या करेंगे, अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर देंगे I R M S को। तो अंडर रूट टू हमारे पास है 1.414 इंटू फोर, तो कितना आ जाएगा 5.6 एम्पियर के बराबर। तो 5.6 एम्पियर के बराबर पीक करंट हमें फ्लो करवाना होगा जिससे हमें मिल सके 400 वॉट ऑफ पावर। तो आंसर हमारा आ जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। इसके बाद चलते हैं सवाल नंबर 14 की तरफ, पेज नंबर 246 से इंस्पायर्ड है। सवाल कहता है कि the variation of impedance, variation of impedance of an AC circuit having one of the element with frequency of source is given for different elements, choose the incorrect plot. हमें इनकरेक्ट प्लॉट जो है वो बताना है कौन सा होगा। तो बेसिकली फ्रीक्वेंसी के साथ हम प्लॉट कर रहे हैं ग्राफ किसका, रिएक्टेंस का, इंपीडेंस का, अलग-अलग एलिमेंट्स के। तो पहला हमारे पास ग्राफ है रेजिस्टेंस और फ्रीक्वेंसी। तो रेजिस्टेंस फ्रीक्वेंसी का कोई भी लेना देना नहीं है, रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहता है, फ्रीक्वेंसी को चेंज करने पर रेजिस्टेंस पे कोई असर नहीं पड़ता, तो ये ग्राफ सही है।
XC और F के बीच में ग्राफ यदि बनाएं तो XC का फॉर्मूला होता है one upon omega into C, या इसे लिख सकते हैं one upon two pi C into F. तो आप देख सकते हैं कि XC is proportional to one upon F, तो इसका मतलब एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आपको यहाँ पे मिलने वाला है। रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जो है ग्राफ मिलेगा XC और F के बीच में, इसका मतलब ये वाला जो ग्राफ है ये भी सही है। इसके बाद बात करते हैं XL और F के बारे में। तो XL का फॉर्मूला होता है XL is equals to omega into L, आ जाएगा आपके पास two pi F into L. तो यहां देख सकते हैं कि दिए XL की जो वैल्यू है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है F के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल F के, तो स्ट्रेट लाइन आपको मिलनी चाहिए थी, तो इसका मतलब ये ऑप्शन गलत है, तो यही हमारा आंसर होगा। XL और F के बीच में सही ग्राफ दिया है फोर्थ ऑप्शन में, तो आंसर आप टिक कर देंगे थर्ड ऑप्शन का ग्राफ गलत है, स्ट्रेट लाइन होना चाहिए था पासिंग थ्रू ओरिजिन। इसके बाद चलते हैं अगले सवाल नंबर 15 की तरफ, जो पेज नंबर 245 पे दिया हुआ है। Consider an series LCR circuit in which reactance and resistance are 100 ohm each. ये एक ऐसा सर्किट है जहां पे resistance is 100 and total reactance is also 100। समझ गए? तो आपको XL minus XC का वैल्यू दिया है कितना, 100, और आपको रेजिस्टेंस दिया है 100 के बराबर ohm ohm. When the circuit is connected to AC source to 20 volt 50 hertz, then current drawn from the source is equal to. तो करंट का फॉर्मूला होता है, करंट का फॉर्मूला होता है V RMS divided by Z। तो हमें RMS voltage पता चल जाए, Z पता चल जाए, तो हम RMS current की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहां से आप Z निकाल दीजिए। Z होता है आप, आपके पास XL minus XC का स्क्वायर प्लस R का स्क्वायर, तो आपको मिल जाएगा 100 स्क्वायर प्लस 100 स्क्वायर का under root is equal to 100 under root of 2। तो 100 रूट 2 को डिवाइड करना है 220 में, तो आंसर मिल जाएगा आपको 220 डिवाइडेड बाय 100 रूट 2। 0 से 0 चला गया, 10 से चला गया 2.2, तो 2.2 को लिखा जा सकता है 1.1 into two divided by root two, तो रूट टू से चला जाएगा रूट टू टाइम्स, तो आपको आंसर मिल जाएगा 1.1 रूट टू एम्पियर के बराबर। सो 1.1 रूट टू एम्पियर सेकंड ऑप्शन जो है उसे आप टिक कर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलें तो पेज नंबर 245 से लिया हुआ है। सवाल आपसे कहता है in the circuit shown in the figure the voltmeter and ammeter reading will respectively be source, voltmeter and ammeter are ideal. Ideal हमारे पास वोल्टमीटर अमीटर हैं, ऑफ कोर्स एसी चैप्टर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हॉट वायर वाले जो हैं इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ L यानी कि XL की जो वैल्यू है दे रखी है 25 ओम और XC की जो वैल्यू है वो दे रखी है आपको 25 ओम के बराबर। तो जब हम जानते हैं कि XC XL के बराबर हो जाता है तो कौन सी कंडीशन आती है, रेजोनेंस की कंडीशन आ जाती है, और रेजोनेंस की कंडीशन आ जाती है तो इसका मतलब VL प्लस VC जो है किसके बराबर हो जाता है, जीरो के बराबर हो जाता है, यानी L और C एक दूसरे का एग्जिस्टेंस खत्म कर देते हैं।
तो इन दोनों के अक्रॉस यदि वोल्टेज मेजर किया जाए तो वो कितना आएगा, जीरो के बराबर आएगा। और ये पूरा का पूरा जो वोल्टेज है किसके बराबर होगा, V R plus V L plus V C, ये आपके पास जीरो के बराबर है, तो वी की जो वैल्यू है वी आर के बराबर आएगी। तो इसका मतलब जो हमारे पास वोल्टेज होगा, जो वोल्टेज होगा इसके across that will be equal to 220 volt. लेकिन हमसे वो पूछा ही नहीं है, हमसे करंट पूछा गया है। तो करंट हमें निकालना है, तो करंट हो जाएगा आपके पास V R M S divided by Z, I R M S is equal to V R M S by Z, और वी आर एम एस कितना है हमारे पास 220 डिवाइडेड बाय Z, Z होता है एक्सएल माइनस एक्ससी का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर का अंडर रूट। तो एक्सएल और एक्ससी बराबर है, इसका मतलब ये वाली जो टर्म है जीरो के बराबर आ जाएगी। तो आपको मिलता है 220 डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, जो कितना है आपके पास 50 के बराबर है। तो यहां से हमें आरएमएस वैल्यू मिल जाती है करंट की, जो ये इंस्ट्रूमेंट मेजर करने वाला है। तो ये आपको मिल जाएगा, देखिए इसको दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, नीचे भी दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, zero zero four point four ampere आपको आंसर मिल जाता है। So 4.4 ampere will be the reading of ammeter and 0 volt will be the reading of voltmeter. तो 0 and 4.4 ampere, option number second आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल पेज नंबर 256 से लिया हुआ है। In an oscillating LC circuit, LC circuit है और ऑसिलेट कर रहा है। ऑसिलेट करने का मतलब है कि चार्ज जो है ऑसिलेट कर रहा है एक जगह से दूसरी डिवाइस पर, एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस पर। Qm is the maximum charge on the capacitor. If at any time the energy stored in the capacitor and inductor are equal, then charges stored on the capacitor at that instant is equal to. तो ये सवाल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा आसान है और ये मतलब आपको याद रखना ही पड़ेगा, है ना। ये सवाल आप छोड़ के आ गए एग्जाम में तो ये बहुत ही गंदी बात होगी। तो आपसे पूछा जा रहा है कि एक ऐसा इंस्टेंट है जहां पर energy stored in capacitor which is Q square by two C and energy stored on inductor which is half L I square बराबर हो जाएं, ये दोनों के ऊपर जो स्टोर्ड एनर्जी है वो बराबर हो जाएं, तो तब बताना है कि चार्ज कैपेसिटर पर कितना होगा। तो सबसे पहली बात जो आपको याद रखनी है इस एलसी, ऐसे एलसी सर्किट में कि चार्ज जो वेरी होता है कैपेसिटर पर वो होता है generally Q M sine of omega T, और इसको डिफरेंशिएट करने पर करंट हमें मिल जाता है जो इंडक्टर के अंदर फ्लो हो रहा है, which is D Q M by D T. इसे आप लिख सकते हैं क्यू एम इंटू ओमेगा और यह आ जाएगा आपके पास कॉस ऑफ ओमेगा टी। मैं यहाँ पे सिंप्लीफाई करके चल रहा हूं आपको। आपको हो सकता है किसी किताब में दिया हो कि यहाँ पे charge Q M cos omega T की फॉर्म में हो और करंट जो है वो Q M omega sine omega T की फॉर्म में हो, उससे कोई असर नहीं पड़ेगा आपके आंसर पर मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूं कि energy stored in capacitor Q square by two M, Q square by two C, ये एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर है, is equal to energy stored in inductor which is half of L I square. 2 से 2 कैंसिल आउट हो गया। Q की वैल्यू मैं यहां पे पुट कर सकता हूं, तो क्यू एम स्क्वायर और यहां आ जाएगा आपके पास साइन स्क्वायर ओमेगा टी, और यहां पे आपको divided by C is equal to L I square, जो मिल जाएगा आपको Q M square omega square और कॉस स्क्वायर ओमेगा टी। ठीक है, तो उसके बाद क्यू एम स्क्वायर से Q M square cancel out हो जाता है। ओमेगा की वैल्यू एलसी सर्किट में होती है, omega is equal to one upon under root of L C. तो ओमेगा स्क्वायर से ओमेगा स्क्वायर से आप क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन एल सी, और यहाँ पे है एल, और यहाँ पे आपके पास sine square omega t divided by C, and यहाँ पे है कॉस स्क्वायर ओमेगा टी। तो एल से एल गया, सी से सी गया, आपको मिल जाता है tan square omega t, tan square omega t is equal to one. तो आपको मिल जाता है tan omega t is equal to one. तो यहाँ से ओमेगा टी की वैल्यू मिल जाती है आपको किसके बराबर, पाई बाय फोर के बराबर। So omega t is equal to pi by four, ये आपको पता चल गया इंफॉर्मेशन। अब इस इंस्टेंट पे बताना है आपको कि चार्ज कितना रहा होगा। तो ओमेगा टी की जो वैल्यू है वो आप पुट कर दीजिए इस वाले एक्सप्रेशन में, तो आपको चार्ज मिल जाता है Q is equal to Q M sine of pi by four. Sine pi by four कितना होता है, वन बाई रूट टू, तो Q की वैल्यू मिल जाती है आपको Q M divided by root two के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से सही होने वाला है, Q M by root two, which is option number one, से आप टिक कर दीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, पेज नंबर 261 से लिया है। For an ideal transformer, ideal transformer ऐसा ट्रांसफार्मर है जिसमें हीट की फॉर्म में लॉसेस नहीं होते हैं। Which of the following option is correct? तो यदि हीट की फॉर्म में कोई लॉस नहीं है तो जितना पावर हम इनपुट में देते हैं उतना ही पावर जो आउटपुट में हमें मिल जाता है। पावर का फॉर्मूला होता है V R M S into I R M S, या फिर इसे ऐसे लिख सकते हैं कि V primary I primary is equal to V secondary into I secondary. तो ये रिजल्ट आना चाहिए, या इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है that V P upon V S is equal to I S upon I P. तो इन दोनों में से कोई सा भी रिलेशन हो वो हमारे पास आंसर होगा। आई और वी में रिलेशन होना चाहिए, तो ये गलत है, ये सही है, थर्ड ऑप्शन आपको मिल जाता है। ये वोल्टेज और इनके बीच में जो रिलेशन है वो हीट की वजह से नहीं आता है, आ, हीट की वजह से नहीं आता है, आइडियल ट्रांसफार्मर की वजह से नहीं आता है, वो म्यूचुअल इंडक्शन की वजह से आपको रिजल्ट मिलता है वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स में।
तो सी ऑप्शन सही है। ये तब है जब 100% एफिशिएंसी है ट्रांसफार्मर की, कोई भी हीट की फॉर्म में एनर्जी का लॉस नहीं हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 यहाँ पे दिया हुआ है आपसे कि radio can tune over the frequency range 800 to 1200 kilohertz. If LC circuit has an effective inductance of 200 microhenry, what should be the range of its variable capacitor? तो कह रहे हैं कि आपको रेंज बताना है कैपेसिटर का कि हम कितना इस्तेमाल कर सकते हैं यदि हमारे पास फ्रीक्वेंसी इतने से इतने किलोहर्ट्ज के बीच में है। तो, तो हम जानते हैं कि ट्यून करने का मतलब है कि हम रेजोनेंस वाली कंडीशन अचीव करना चाहते हैं उस एलसीआर सर्किट में। तो रेजोनेंस कंडीशन में जो फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है F is equal to one upon two pi under root of one upon L C. ऐसे देखिए रेजोनेंस के समय जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होती है उसका फॉर्मूला होता है one upon two pi under root of L C. तो यहां से स्क्वायर करेंगे दोनों तरफ तो एफ नॉट स्क्वायर आपको मिलेगा one upon four pi square into L into C. तो यहां से कैपेसिटेंस की वैल्यू मिल जाएगी आपको one upon four pi square F square into L. तो हमें एक तो मिनिमम जो फ्रीक्वेंसी है उसके करस्पॉन्डिंग कैपेसिटेंस निकालना होगा और मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग कैपेसिटेंस निकालना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली कि जो लोअर लिमिट है वो सब में यूनिक है और अपर लिमिट है वो भी सब में यूनिक है। तो मैं कोई भी एक वैल्यू निकाल दूंगा तो मुझे आंसर मुझे मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूं लोअर लिमिट का, लोअर लिमिट फ्रीक्वेंसी की इस्तेमाल करूंगा तो मुझे कैपेसिटेंस का हायर लिमिट मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कैपेसिटेंस सब में पिको फैरेड में दिया है, तो कैपेसिटेंस इन पिको फैरेड आपको मिलेगा one, ten to the power twelve से मल्टीप्लाई कर देता हूं ऑलरेडी। फोर पाई स्क्वायर को लिख सकता हूं मैं कितना, टेन के बराबर फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर। तो 800 का स्क्वायर करना है, 800 इंटू एट हंड्रेड और क्या है साहब यहाँ पे किलो है तो टेन टू द पावर सिक्स से भी मल्टीप्लाई करना होगा। उसके बाद आते हैं इंडक्टेंस पे विच इज 200 माइक्रो हेनरी, तो 200 माइक्रो हेनरी तो टेन टू द पावर सिक्स ऊपर आपको मिल जाएगा, ये आंसर आपको मिलेगा पिको फैरेड में। सो टेन टू द पावर सिक्स से टेन टू द पावर सिक्स चला गया, एक दो तीन चार पांच छह सात से यहां बचा टेन टू द पावर फाइव, और यहां टेन टू द पावर फाइव को लिखा जा सकता है hundred into thousand divided by चार और दूनी आठ, आठ आठ आठ, एट एट एंड एट। तो चार से गया दो बार, चार से गया पच्चीस बार, और चार से गया दो बार, चार से गया टू फिफ्टी टाइम्स, टू फिफ्टी टाइम्स, और दो से चला गया ये वन ट्वेंटी फाइव टाइम्स। सॉल्व कर लेंगे, नीचे बचा है सिक्सटीन और यहाँ बचा है ट्वेंटी फाइव इंटू वन ट्वेंटी फाइव, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस पाँच और यहाँ बारह पच्चीस पचास साठ बासठ दो छः पच्चीस छः इकतीस पच्चीस डिवाइडेड बाय सोलह आपको ये मिलने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि पीको फेरेड में इसका जो हायर लिमिट है आपको कितना मिलेगा। तो यहाँ देखिए सोलह कम सोलह, सोलह कम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, दो सौ से कम, सोलह कम सोलह, और बचे आपके पास यहाँ पे पंद्रह, इक्कीस, इकतीस, और यहाँ आ गया आपके पास दो, सोलह, अट्ठाईस, अट्ठाईस, सोलह नंबर एक सौ चवालीस, नाइन, वन फोर्टी फोर, छः और दो आठ, पिचासी, सोलह पाँच अस्सी, अस्सी पाँच पाँच, तो 195 के आसपास, 198 के आसपास जो है हमें कैपेसिटेंस की हायर लिमिट मिल रही है। इसका मतलब एक ही ऑप्शन ऐसा है which is option number B, तो यही आप टिक कर सकते हैं। ठीक है, इतना ज्यादा मुश्किल नहीं था, इतना ज्यादा मुश्किल नहीं था और उतना ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड भी नहीं था, ठीक ठाक सवाल था। आगे चलते हैं सवाल नंबर 20 की तरफ, पेज नंबर 248 से लिया हुआ है। सवाल कहता है आपसे कि the figure shows a series LCR circuit connected to variable frequency. Variable frequency इसका और वोल्टेज जो है 220 वोल्ट है। The source frequency which drive the circuit in resonance will be equal to, तो हमें वो फ्रीक्वेंसी बतानी है जो इसको रेजोनेंस में आ, जो है आ, करवाएगी, रेजोनेंस करवाएगी। तो आप फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला जानते हैं, frequency is equal to one upon two pi under root of L C. तो आपको मिल जाएगा one upon two pi under root of L C. L की जो वैल्यू है हमारे पास है फाइव अपॉन पाई और सी की जो वैल्यू है वो है ट्वेंटी अपॉन पाई के बराबर। माइक्रोफेरेड है तो ten to the power minus six आपको और लगाना होगा। तो यहाँ पे देखिए बीस पांच सौ ten to the power minus four बचा और ten to the power minus four upon pi square ये मिलेगा आपको वन अपॉन टू पाई और यहाँ मिलेगा ten to the power minus two और यहाँ मिलेगा आपको पाई, पाई से गया पाई, आपको मिलेगा सौ बटा दो is equal to fifty hertz. तो फिफ्टी हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी लगाने पर ये रेजोनेंस में आ जाएगा पूरा सर्किट, तो हमारा आंसर आ जाएगा फिफ्टी हर्ट्ज के बराबर, ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक।